Hello friends, कैसे हैं आप सभी लोग। I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जैसा कि आप जानते हैं कि आपके तीन अगस्त से एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाले हैं और आपके एग्ज़ाम के लिए कौन कौन सी बातों का ध्यान रखना है, आपको आपको कौन कौन सी चीज़ें एग्ज़ाम हॉल में लेकर जानी है और आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, इन सभी टॉपिक के ऊपर आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखें और यदि अभी तक आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो दोस्तों आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यदि आपको वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है या फिर आपको इग्नू से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर या फिर मेरे टेलीग्राम पर फॉलो करके अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। तो दोस्तों आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जानते हैं कि आपके जो तीन अगस्त से एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाले हैं तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, आपको क्या क्या ज़रूरी चीज़ें लेकर जानी है आपको Exam Center में एंट्री लेने के लिए। तो सबसे पहले तो आपका एडमिट कार्ड यानी हॉल टिकट होना ज़रूरी है। आपने जो एग्ज़ाम फॉर्म फिल किया था उसके बाद आपका हॉल टिकट रिलीज़ हुआ है, वो आपको हॉल टिकट, उस हॉल टिकट का आपको प्रिंट आउट निकालना है और उसे आपको एग्ज़ाम हॉल में ले जाना है। पर आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, जैसा कि आप जानते हैं कि इस बार किसी भी स्टूडेंट्स के हॉल टिकट पर आपका फ़ोटो और सिग्नेचर नहीं आया है, इसलिए आपको ध्यान रखना है कि आपको अपना फ़ोटो घर से पेस्ट करके ले जाना है और आपको वहाँ पर क्रॉस सिग्नेचर करने। जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर आपको ये स्पेस दिया हुआ है फ़ोटो का और यहाँ पर लिखा हुआ है पेस्ट your latest photograph. आपको यहाँ पर अपनी फ़ोटोग्राफ लगानी है और यहाँ पर आपको सिग्नेचर करने हैं। तो यहाँ पर आपको एक फ़ोटो लगानी है, आपकी जो लेटेस्ट पासपोर्ट साइज फ़ोटो है, कलर फोटोग्राफ लगानी है और आपको सिग्नेचर करने हैं, अपने क्रॉस सिग्नेचर करने हैं। इसके बाद दोस्तों सेकंड नंबर बात करते हैं आपके आईडी कार्ड की। आपको आईडी कार्ड ले जाना जरूरी है। अगर आपके पास पुराना आईडी कार्ड जो इस प्रकार से दिखता है या आपके पास जो न्यू आईडी कार्ड अभी आते हैं कंप्यूटर जनरेटेड, तो आपको ये आईडी कार्ड लेकर जाने हैं। आपके पास जो भी आईडी कार्ड है वो आईडी कार्ड आपको ले जाने हैं, जैसा कि आपको स्क्रीन पर शो हो रहा है। आपके पास अगर ये है तो आप ये भी ले जा सकते हैं, आपके पास अगर ये न्यू है तो आप इसे भी लेकर जा सकते हैं। पर बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके पास आईडी कार्ड नहीं है, कोविड की वजह से उनका आईडी कार्ड रिलीज़ नहीं हुआ या आईडी कार्ड खो गया है, तो उन्हें क्या करना है, उन्हें घबराने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। आपके हॉल टिकट में साफ साफ लिखा हुआ है कि अगर आपके पास आईडी कार्ड नहीं है या आपने आईडी कार्ड डाउनलोड नहीं किया है या आपका आईडी कार्ड खो गया है तो आपको कोई भी वैलिड आइडेंटिटी कार्ड आपको साथ में लेकर जाना है। आपका जो भी फ़ोटो आइडेंटिटी कार्ड है, जैसे कि आप पैन कार्ड लेकर जा सकते हैं, आप आधार कार्ड या फिर ड्राइविंग लाइसेंस लेकर जा सकते हैं। आप इन तीनों में से कोई भी वैलिड आइडेंटिटी कार्ड लेकर जा सकते हैं अगर आपके पास आपका आईडी कार्ड नहीं है या आपका आईडी कार्ड डाउनलोड नहीं हुआ है या खो गया है तो।
इसके बाद मास्क होना चाहिए, आपको मास्क लगाकर जाना है और साथ के साथ आपको जितनी भी कोविड नाइन्टीन की गाइडलाइंस हैं उनका पालन करना है। ये सारे जितने भी स्टेप हैं ये आपको फॉलो करने हैं। ये सारी बातों का आपको ध्यान रखना है जब भी एग्ज़ाम हॉल में आप जाते हैं। आपको अपना वैलिड, आपको अपना हॉल टिकट, आपको अपना आईडी कार्ड, अगर आपके पास आईडी कार्ड नहीं है तो आप कोई भी वैलिड आइडेंटिटी कार्ड लेकर जा सकते हैं और आपको मास्क लगा कर जाना है। इसके बाद आपको जितने भी आपकी चीज़ें जैसे कि पेन, पेंसिल, इरेजर, शॉर्पनर या फिर कैलकुलेटर, ये सारी चीज़ें आप लेकर जा सकते हैं। और आपको अपनी वाटर बॉटल लेकर जानी है या फिर सैनिटाइज़र लेकर जाना है तो आप अपनी सुविधा के लिए आप इसे भी लेकर जा सकते हैं। तो दोस्तों ये सारी बातों का आपको एग्ज़ाम हॉल पर ध्यान रखना है, ये सारी चीज़ें आपको लेकर जानी है। दोस्तों I hope आपको वीडियो समझ आई होगी। दोस्तों अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स के नीचे कमेंट करें। I hope आपको वीडियो समझ आई होगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।